बढ़वानी क्रिशी उपश मंडी में किसान कम भाव पर उपश बेचने को मजबूर है। दीपामली का तहवार सामने आ गया है और किसान कम दाम पर कपास पेच कर किसी तरह अपनी जरुरतों को पूरा करना चाहते हैं। बढ़वानी मंडी में पिछले सब्ता करीब 200 किंटल कपास की आवक थी लेकिन इस सब्ता कपास की आवक कम नजर आई। मंडी में किसान कपास बेचने आया लेकिन भाव कम मिला इसे किसान परेशान नजर आया। अच्छी कॉरिटी का कपास होने के बाद भी भाव 32 से 45 प्रतिक इंटल दिया गया। जबकि भाव 5000 से अधिक मिलना चाहिए था। जवाबदार कहते हैं कि CCI द्वारा उची ताम में कपास खरीदी की जा रही है। जिस कारण समय पर किसान की कपास की बिक्री नहीं हो पा रही है। ऐसे में किसान मंडी का रुप कर यहां कपास बेच रहे हैं। जहां व्याबारी CCI के कम भाव में कपास खरीद रहे हैं। बढ़वानी से अदल कुमावत की रिपोर्ट। कि या नहीं है आपका। मैं अन्सुर हुसें। हुसें जी मंडी आये हो। क्या है कपास को लेकर वेस्ता है। कपास की इस्तित बहुत दईनी हैं। बहुत कम भाव में बिक्रा है। करीब समतिंग 5,000 के बेंदर भीकर है। कम से कम 3,400 रुपे भीका है। क्या है अधिक माल आने की वज़े से वहां पर लोट जादा है। इसलिए वहां पर तो या तीन दिन लग रहे हैं। करीबर इसलिए व्यापारी यह किसान जाने में थोड़ा कत्रा रहा है। क्या है अग्य तेवार आ रहा है मजबूरी में बेच रहा है। क्या है मजबूरी में बेच रहा है। कि इस टाइडिंग भाव क्या था और एंडिंग काश अपने हें अब लाक्षामन बगेल जी क्या ले नायों मंडी कपास मंडी में लायते हैं आज वहिए इसके कारण बहुत क्पास का भॉह बहुत कम है मेरा कापाढ शोतीस सो में विका है और आगे दिवार आ रहे है इसके कारण बहुत किसान परिशान है काम बहुत मिल रहा है इसका कापाँ निया है क्या चाते हो क्या होना चीज के पाच हजार से उपर भाव रेना चेक किसान परिशान है क्या कारण है कि भाव कम आ रहा है आगे तिवार आ रहे हैं हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल S.W.24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब तरें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें